गुड मॉर्निंग बेटा, good morning, good morning, good morning. <clears throat> काफ़ी स्टूडेंट्स की क्वेरी थी Telegram चैनल पर भी <clears throat> कि सर नवंबर में एग्ज़ाम है तो थोड़ी सी स्ट्रेटजी बताओ। तो बेटा SCMP के लिए बिल्कुल सिंपल स्ट्रेटजी मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है, आप उसको ध्यान से सुनना। जिन स्टूडेंट ने हमारा फास्ट ट्रैक बैच लिया है या फुल कोर्स बैच लिया है, दोनों के लिए मैं आपको स्ट्रेटजी सेम बता रहा हूँ, ठीक है। बहुत सिंपल स्ट्रेटजी है। देखो 100 मार्क्स के पेपर में ना आपको क्या करना है, 100 मार्क्स के पेपर में आपको दो चीज़ें ध्यान में रखनी है। ये समझो आप कि तीन पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है, CASE STUDY, थ्योरी और प्रैक्टिकल पार्ट। ठीक बात है। सबसे पहले CASE STUDY, तो आप स्पेशल मैंने CASE STUDY की 8 क्लासेस अलग बनाई हुई हैं, वो जो हमारे फास्ट ट्रैक के स्टूडेंट हैं उनके लिए भी और जो फुल कोर्स के स्टूडेंट हैं उनके लिए भी, क्योंकि पेपर तो बेटा दोनों के सेम ही आएगा ना, है ना। तो CASE STUDY हमारी 40 से 45, कई बार 50 तक क्रॉस कर जाता है एग्जाम में, मतलब 40 से 45 मार्क्स और अप टू 50 मार्क्स तक CASE STUDY का पार्ट कवर कर जाता है। तो जो 8 क्लासेज हैं मेरी, उसमें सारा इंस्टीट्यूट का study material, case study, digest सब कुछ कवर है। तो उसमें टोटल मिलाकर अप्रॉक्सीमेट 100 के करीब केस स्टडीज़ हैं, ठीक है। ये वाली बुक है हमारी केस स्टडीज़ की, मैंने स्पेशल बनाई हुई है अलग से केस स्टडी की बुक। आपने पूरा कोर्स जो कर लिया उसमें तो अलग-अलग है ही, ठीक है, वो मैंने सारे अलग करके एक कंपाइल करके केस स्टडी की बुक बना दी है। तो ये आप जरूर करो, जरूर करो, जरूर करो। इसमें मैंने पैटर्न भी दिया है कि जैसे बिल्डिंग ब्लॉक मॉडल का केस स्टडी का पार्ट है, तो अब ये देखो ज़्यादातर स्टूडेंट की प्रॉब्लम थी कि सर पूरी केस स्टडी पढ़ें फिर उसका आंसर समझें तो एग्जाम में तो सेम नहीं आएगी ना। तो मैंने उस प्रॉब्लम को मद्देनज़र रखते हुए क्या करा है कि एक कॉन्सेप्ट बना दिया कि देखो बिल्डिंग ब्लॉक मॉडल है, इसका मेन कॉन्सेप्ट समझा दिया। फिर आपको बताया है कि देखो रेस्टोरेंट की आएगी तो ये वाले पॉइंट ध्यान में रखने हैं, होटल की आएगी तो ये ध्यान में रखने हैं, हॉस्पिटल की आएगी तो ये ध्यान में रखने हैं, किसी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट की आएगी तो ये ध्यान में रखने हैं। इस तरह से मैंने आपको की पॉइंट्स में दिए हैं। तो की पॉइंट ध्यान में रखेंगे रिलेटेड, तो आप हर केस स्टडी को आप इजीली सॉल्व कर पाओगे। इस तरह से बना के दिया है वो। तो आप इसको कम से कम 2 बार इसको आप फॉलो कर लो, वॉच कर लो, ओके। तो यहाँ से आपके 40 से 50 मार्क्स कवर हो जाएंगे, ठीक बात है। दूसरी 20 से 25 मार्क्स के करीब थ्योरी आती है। वो थ्योरी मैंने कंप्लीट थ्योरी मैराथन वीडियो करके YouTube पर अपलोड की हुई है, ठीक है। अगर किसी स्टूडेंट को नहीं मिलता तो मुझे WhatsApp कर दे, मैं लिंक भेज दूंगा। ओके, तो ये कंप्लीट थ्योरी आप मैराथन वीडियो के नाम से मेरे Sanjay Aggarwal Classes डालोगे तो मैराथन वीडियो करके आ जाएगी। ओके, ये आप 28 घंटे की वीडियो है, इसमें सारी कंप्लीट थ्योरी मैंने कराई है, नीचे उसमें नोट्स भी हैं और वैसे ये बुक भी अलग से हम दे रहे हैं स्टूडेंट को। अगर किसी स्टूडेंट को ये दोनों बुक्स नहीं मिली हों तो वो मुझे WhatsApp कर दे तो मैं उनको भेज दूंगा। ओके, मेरा नंबर सबके पास है ही। तीसरी बात बची प्रैक्टिकल की, तो प्रैक्टिकल मैंने जो फुल कोर्स वाले स्टूडेंट हैं as well as fast track, जितना आपको क्लास में करा दिया है, जितने आपकी क्लासेस मिली हैं उसमें जितना आपने प्रैक्टिकल करा है मोर देन सफिशिएंट है वो भी। और अगर आपके पास टाइम हो मान लो प्रैक्टिकल के लिए भी, तो लास्ट 3 या 4 अटैम्प्ट के जो पेपर हैं वो आप अटैम्प्ट कर लो, उससे आपको और कॉन्फिडेंस आ जाएगा। तो आपको समझ में आ गई रणनीति, केस स्टडी, मतलब रणनीति समझ में आ गई, स्ट्रेटेजी क्या करना है हमारे को। सबसे पहले case study, 100 plus case study है हमारी, जो केस स्टडी की बुक है, 8 क्लासेज हैं इसमें, ठीक है। दूसरा थ्योरी मैराथन वीडियो मैंने अपलोड की हुई है, वो देख लो 28 आवर्स की। ओके, जो थ्योरी है उसमें बस आपको की पॉइंट ध्यान में रखने हैं, पॉइंट टू पॉइंट आप क्रैम नहीं करो, बस उसको विजुअलाइज कर लो दिमाग में बैठा कर कि हाँ अच्छा इस थ्योरी में ये कहना चाह रहा है, इसमें ये कहना चाह रहा है। तीसरा पार्ट प्रैक्टिकल है। प्रैक्टिकल में भी क्या होता है कि अब थ्योरी कई बार मिक्स होकर ही आ रही है कि भैया फर्स्ट ए और बी पार्ट उन्होंने एग्जैक्ट पूछ लिया कि कॉस्ट बेनिफिट बनाओ या ये स्टेटमेंट बनाओ, और सी पार्ट में उसका थ्योरेटिकल पार्ट पूछ लिया कि भाई benefit of life cycle costing क्या है या कुछ और पार्ट करके। तो वो जो पार्ट में थ्योरी वाला होगा वो ये जो 28 आवर्स की मैराथन वीडियो यहाँ से आपका कवर हो जाएगा, ठीक है बेटा। तो इस तरह से आप स्ट्रेटेजी बनाकर करो, right. Wish you all the best, right. ये अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो आप मुझे मेरे Telegram चैनल पे दोबारा या फिर मेरे को WhatsApp करके आप मुझसे पूछ लेना। ओके, चलिए, thank you, bye bye, have a nice day.